दोस्तों मैं डॉक्टर दर्बेस आप सबका स्वागत करता हूँ, उम्मिद करता हूँ आप लोग सहत्मंद रहोगे, एक अच्छी जिन्दे की जीने के लिए हमेशा प्रयास करते रहोगे, क्योंकि मोटिवेशन एक ऐसी चीज है, जो हमारी जीवन को आगे बढ़ने के प्रयास करके, उल्जन एस सब में पढ़े रहते हैं, तो आगे बढ़ना दोस्तों मुश्किल हो जाता है, क्रिएटीवीटी दोस्तों खतम हो जाती है, तो किसी की बात, कभी कभी चाहिए एक वीडियो होना क्यों, किसी के आवाज हमारी परिसाने को कही ना कहीं, कुछ हद प्रयास करके, बिना दवाई के, बिना हस्पदाल जाए, आप फिट रहें, और आपका परिवार को फिट होने में, हल्दी होने में, निरोग रहने में, दोस्तों हेल्प करें, तो आज का वीडियो दोस्तों सुरू करता हूं, आसा करता हूं, कि आप लोग सब को ये वीडि आये थे उहीं से मुझे लगा कि ये वीडियो मुझे बनानी चाहिए उनको दो बार हाट आटक हो चुका है 2010 में और 2014 में याने करीबन 55-56 साल के उम्र में दो बार हाट आटक को उन्होंने जहल चुके हैं उसके बाद भी कई सारी जैसे समस्या है जिसके कारणों मेरे पास आय की है और जो तरीका था उनमें से एक चीज मैंने उनको सजेस्ट किया जो आप लोगों से भी साजा करता हूं दोस्तों एक चीज याद रखो अगर आपका गास्ट्रेटिस हमेशा रहता है लीभर में अगर कोई भी खराबी है साथ में आपका हाट में भी प्रावलिम है या आपको लगता है कि हाँ थोड़ा थोड़ा उसमें गड़बडी महसूस हो रहा है या फिर डॉक्टर आपको कहें हैं कि हार्ट का थोड़ा केर करें तो आज का वीडियो में दोस्तों मैं आपको ऐसा टिप्स दोंगा जो अपलाई करके आप जिन्देगी भर दोस्तों सेयत मंद रह सकते हो याने लिवर भी अच्छा रहेगा हाड भी अच्छा रहेगा हाट अटक कभी नहीं होगी और दूसरा है कि लिवर सोडियसिस से आपको जुझना नहीं पड़ेगा इससे आपकी डेथ नहीं होगी याने दो एहम पार्ट हमारे सरीर का उसको कैसे आप अच् 3-3-3 बिमारीओं से एकीप्रेशर के माद्यम से कैसे इलाज करोगे नई किताब भी आ गई है पार्ट वान एकीप्रेशर यह 300 पेज की दोस्तों किताब है इंटर्नेसल्ट संडर्ड हमने इसमें भी मेंटेन किये हैं और एक किताब भी आउनलेन एमेजन पर दोस्तों उपलप्त करा दिया है घर बैटके पॉइंट इसमें लिखा गया है पॉइंट का इस्तिमाल करोगे और फोटो देखोगे उसी हिसाब से अपना पॉइंट दबा के भी आप घर में सेहतमन रह सकते हो ये था हमारी प्रयास जिस प्रयास के आधार पे किताब बनके आता है महनत से उम्मिद करता हूँ जो लोग हमें प्यार करते हो या फिर मेरे से जुड़े हुए हो और साथ साथ आपको लाब होती है वीडियो से अकीपरसर दबा के प्रेशर दे के स्टिमुलेट करके आपको फायदा पहुँच रहा है उन सबसे सजेस्ट करूँगा उन सबको आवान करूँगा रेफराल बुक जरूर रखे चाहे एक कोई भी किताब आप अपने घर में रखी कोई भी लेंग्वेज में दोस्तों आज का वीडियो को सुरू करता हूँ पहली बात है कि जो लेफ्ट साइड हमारा है वो हमारा हाट का साइड है याने हाट हमारा लेफ्ट में है लीवर दोस्तों हमारा राइट में है इसलिए दोनों को अगर आप सहितमन रखना चाहते हो स्टिमलेट अब करना चाहते हो इसके पॉइंट को तो पहला पॉइंट होता है दोस्तों आपका लीवर वो है आपका राइट पाम लिटिल फिंगर के यह देखो नीचे यहाँ पे मैं पूरा स्पॉट बनाया हूँ अच्छे से देखो सुबह उड़ते ही दोस्तों कम बिमारी है तीस बार ज्यादा बिमार हो तो पचास बार इसको दबानी है और उसी तरीके से लेप शाइट में आपका हार्ट है यहाँ देखो पॉइंट बनाया हूँ बिमारी नहीं है तीस बार अगर बिमार हो तो दोस्तों 50 बार कम से कम इसको दबानी है सेम चीज रिपीट करनी है दोस्तों साम को याने सोने के पहले हो या फिर इबनिंग के समय में हो आपको कम से कम 30 से 50 बार इस दोनों पॉइंट को दोस्तों दबानी है इससे भी important बात आपको मैं कहना चाहता हूँ जो आज के पेशेंट को मैंने सजेस्ट किया सीभीर गैस्टाइटीस उनको था आज का आज वो बैठना उनके लिए मुश्किल हो रहा था हाट में थोड़ा से कंजेक्शन फिल हो रही थी हलका सा पेन हो रहा था मैंने उनके छोटा सा एक्सरसाइज कराया पंदरा मिनिट में दोस्तों उनको रहात मिली वही चीज़ आपसे मैं सेयर करता हूँ आप जरूर करें आपको लाव होगी कैसे सुबा उटते ही पॉइंट पहले दबा लेना उसके बाद इसी पॉइंट को दबाते हुए आपको गहरी सांसे लेनी है कैसे ये लिए फिर पॉइंट छोड़े और सांस भी बाहर निकाले फिर से सांस लो पॉइंट दबाओ और सांस बाहर निकालो और पॉइंट छोडो ऐसे कम से कम 20 तो 30 टाइम दोस्तों आप करिये lever side याने राइट पांप में यह पॉइंट को आप दबाओ और सांस जो एक सेकंड़ दो सेकंड़ रोको फिर इसको छोड़ो याने सांस के साथ ते पॉइंट को फिर से दबानी है पहले आपने किया किये पॉइंट को डारेट स्टिमुलेट कर दिये प्रेशर दे दिये फिर सांस के साथ दोस्तों किये ऐसा ही हाट का पॉइंट दबाओ सांस अंदर लो फिर सांस बाहर चोड़ो और point छोड़ो धिला गरो फिर से सांस लो और सांस बाहर point को थोड़ा लूच किये याने point दबा कि आपको सांस लेनी है point को थोड़ा धिला छोड़ो और सांस बाहर निकालो 30 से 50 बार दोस्तों करो याने total 60 to 100 times आपका ये stimulations मिला एक direct और एक सांस के साथ ऐसे अगर दोस्तों करते हो अगर आपका heart में blockage है तब भी ठीक हो जाएगी अगर artery आपकी block हो रही है तब भी दोस्तों ठीक हो जाएगी अगर आपका stand डला हो है जिसे वो सार जिनका example दे रहा हूँ दोस्तों तो अल्रीड डले हुए तो ज़र 10 और 2014 में तब भी problem है दोस्तों क्योंकि अलग अलग तरीके से हम जो जिन्देगी जीते हैं उसमें कई सारा प्रभाब रहता है उस प्रभाब को खतम करने के लिए एक दो point दोस्तों को बड़ा help करेगा विश्वास करना पड़ेगा और उसी विश्वास के साथ जिन्देगी भर दोस्तों आपको करना है एक दोनों point का stimulation सीधे stimulate करो सांस के साथ करो मैं कह रहा हूँ वादा है मेरी जो मुझे मानते हो उनको लाब होगा होगा और होगा जो लोग practice करते हो उनके लिवी suggestions है कि अपने patient को practice करा के देखो अपने center में लाब होना तै है चाहाब एलोपेटी डॉक्टर भी है आईरवेदिक है हुमेपेटी है अपने patient को अपने सामने बिठा के कराओ और उसके बाद उनको एक बारी अगर समझ ले चीज फिर ओ घर जाके करें आप 15 दिन में 20 दिन में पूछी उनको कितना लाब हो रहे हैं दोस्तों लाब ही लाब है हाट पॉंट लिवर पॉंट आपको दिखाया साथ में breathing technique आपको समझाया लाश्ट में एक बार और दिखा देता हूँ अब हाट साइड स्पीड में अगर आप करना चाओ ऐसे करोगे अगर एक एक सेकंड रोकना है तो जैसे पहले मैंने बता है वो करना है सुबा के टाइम में अच्छे से करिए जवरदस तरीके से करिए तीस से सुरू करो करो पचास से बढ़ा के सौ करो दोस्तों कोई बुराई नहीं है ऐसा लाब होगा कि आप मुझे डेफिनेटली वाटस अप करने के लिए मजबूर हो जाओगे कमेंट बक्स में जरूर डाले वीडियो को दोस्तों अच्छे से देखा करो चौदा सो से ज़्यादा वीडियो हो चुका है आप ही के लिए है आपके फाइदे के लिए है यार दोस्त के बीच में सेयर करें और सबसे अच्छी बात है दोस्तों सब्सक्राइब करो बेल आइकन बजाओ जिससे आपका जिन्देगी बीना हस्पदाल जाए बीना दोवाई के एक अच्छी जिन्देगी आप जी सेको अच्छे ची किताब पढ़ें चाहे मेरी किताब होना क्यों किताब दोस्तों बहुत अच्छी चीज़ होती है किमिकल युक्त दोई से अच्छा है बार बार लैप टेश्ट में हजारों रुपया खर्च करने से अच्छा है कि आप अच्छी किताब से फाइदा उठाएं और अपने आपको नेचुरली दोस्तों फिट रखें आसा करता हूं किसी और नए वीडियो के साथ फिर उपस्तित होंगा तब तक इंतजार करें तैंकियो बेरिमंच जैहिंजे भार